तो दोस्तों WhatsApp सही तरीक़ा से किस प्रकार से आप इंस्टॉल करके चालू कर सकते हैं, तो देख सकते हैं मेरे पास एक WhatsApp है जो कि फ़ोन की तरफ से आया है। तो यहाँ पे एग्री करते हैं तो यहाँ पे नेक्स्ट करना पड़ता है नंबर डाल के। तो चाहे आप पुराना WhatsApp उड़ा के फिर से गूगल प्ले स्टोर से आप नया WhatsApp को इंस्टॉल आने कर सकते हैं। तो चलिए मैं प्ले स्टोर पे आ जाता हूँ और यहाँ पे दोस्तों आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है WhatsApp। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं मेरे फ़ोन में पहले से टाइप किया हुआ है, तो इसको मैं सर्च कर देता हूँ। नेटवर्क का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे जैसे मैं सर्च करूँगा WhatsApp को, तो यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे नंबर पे आ चुका है। तो आपका फर्स्ट नंबर पे आएगा। तो यहाँ पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे एग्री करना है। एग्री करने के बाद यहाँ पे जिस भी नंबर से आप अपना WhatsApp नंबर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना नंबर डाल दीजिए। सबसे पहले आपको अपना नंबर डालना है। तो यहाँ तक तो आप लोग जानते ही हैं और आगे भी जानेंगे। तो यहाँ पे WhatsApp नंबर डालने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट जैसे करते हैं, यहाँ पे एस करना है और यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू का ऑप्शन आया है। तो जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे you need the official WhatsApp to login in, तो इस प्रकार से प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, तो एक बार यहाँ पे आप डाउनलोड पे क्लिक कर सकते हैं WhatsApp पे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिडायरेक्ट कर देंगे ब्राउज़र पे और यहाँ से आपको गूगल प्ले स्टोर का ऑप्शन आएंगे। यहाँ से आप ऑफिशियल WhatsApp को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे रिडायरेक्ट प्ले स्टोर पे आ जाते हैं। फिर से यहाँ पे करते हैं तो देख सकते हैं फिर से यहीं पे आपको प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट कर देते हैं। तो बार-बार इस यही प्रॉब्लम आता है। तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना है, तो दोस्तों यहाँ पे आप एक बार अपना WhatsApp चेक कर लें, नया वर्जन है कि पुराना है। तो अगर आप नया WhatsApp को इंस्टॉल किए हैं फिर भी WhatsApp चालू नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, एक बार आप दूसरा WhatsApp नंबर डाल लीजिए। जैसे कि ये मेरे पास एक मोबाइल है जिसमें कि दूसरा सिम लगा हुआ है, तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कि आखिर प्रॉब्लम है किस में, फ़ोन में है या मोबाइल नंबर पे। तो चलिए मैं दूसरा नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे, मैं इसी फ़ोन में। तो एक बार आप दूसरा नंबर डाल के देखिए WhatsApp पे। तो जैसे मैं दूसरा नंबर डाल के ट्राई करता हूँ आखिर प्रॉब्लम है क्या इस फ़ोन में। तो जैसे मैं दूसरा WhatsApp नंबर इसमें डाल दिए हैं और यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए क्या प्रॉब्लम आता है। यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रिक्वेस्ट हो रहा है, ओटीपी सेंड हो रहा है।
तो यहाँ पे कुछ वेट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ सेकंड लगेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको कट नहीं करना है। तो जैसे यहाँ पे वो होने के बाद यहाँ पे इस प्रकार से फिर से दूसरा स्टेप पे आ गया है और यहाँ पे आपको फिर से मैं ट्राई अगेन पे क्लिक करूँगा या तो वेरीफाई एसएमएस पे क्लिक करूँगा। तो वेरीफाई एसएमएस पे जैसे मैं क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे मेरे न दूसरे फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी आया है जो कि WhatsApp के तरफ से आया है। तो इसको मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो आपके भी दूसरे नंबर पे ओटीपी आए हैं तो देख के यहाँ पे आप डायल कर लीजिए। तो अक्सर कभी-कभी होता है क्या, कहीं फ़ोन नंबर आपका WhatsApp कंपनी की तरफ से ब्लॉक कर देते हैं, जिसके कारण से WhatsApp आपका login नहीं हो पाते हैं, वेरीफाई नहीं हो पाते हैं। तो चलिए मैं दूसरा नंबर डाले हैं और इसमें ओटीपी आ गए हैं। अब मैं इसमें ओटीपी डाल के देखता हूँ WhatsApp चालू होता है या नहीं होता है। तो जैसे कि यहाँ पे ओटीपी इस प्रकार से सेंड किया है और यहाँ पे जैसे दर्ज करने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ या तो नोट नाउ पे। तो जैसे इस पे क्लिक करें तो अलो अलो पे क्लिक करना है, यहाँ से आप फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे नाम डालने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है फ़ोटो डाल के। तो चलिए फ़ोटो डालने तो आप लोग जानते हैं, तो यहाँ पे मैं थोड़ा स्पीड कर दिया हूँ। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं दूसरा नंबर से WhatsApp बिल्कुल इस फ़ोन में बन चुका है, तो कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं हुआ है। तो दोस्तों आप लोग को भी ये प्रॉब्लम आ रहा है, WhatsApp नहीं बन रहा है, तो समझ जाइए कि आपका WhatsApp नंबर ब्लॉक कर दिया है WhatsApp की तरफ से। तो दोस्तों मिलते हैं, जय हिंद जय भारत।